Assalamu alaikum my dear students, hope all of you are all right. Today I am going to teach you how this rebellion spreads. तो इन लास्ट लेक्चर हमने पढ़ा कि किस तरह से मेरठ से दिल्ली तक ये रिबेलियन, ये रिवोल्ट पहुँचा, किस तरह से दिल्ली तक इसकी हवा पहुँची। तो हमने पढ़ा किस तरह से ऑन ट्वेंटी मार्च 1857 मंगल पांडे जो है उसकी डेथ की खबर सुन के किस तरह से जो सिपाहीज़ है ये अगेंस्ट हो गए, ये सोल्जर जो अगेंस्ट हो गए ब्रिटिशर्स के, बहुत गुस्सा आ गया इनमें। और किस तरह से एक अफवाह फैली कि कार्ट्रिज जो है गन के पॉइंट्स जो है कार्ट्रिज के वो बने हैं काउ और पिग फैट से, किस तरह से मुस्लिम मैन और जो हिंदूज थे, जो सिपाहीज़ थे इस रेजिमेंट में, किस तरह से वो अगेंस्ट हो गए ब्रिटिश के। और उस वजह से 85 सिपाहीज़ को डिसमिस किया फ्रॉम सर्विसेज से, ये आपने कल पढ़ा। तो अब हम देखेंगे, अब ये सोल्जर्स टेंथ मई को कहते हैं सोल्जर्स जो है they start their march to the jail in Meerut. Meerut से इन्होंने मार्च स्टार्ट किया जेल से लेके, वहाँ पे जितने भी सिपाहीज़ को जेल में रखा गया उनको उन्होंने छुड़ाया और अटैक किया, ब्रिटिश के जितनी भी बिल्डिंग्स थे उनको जलाया। और इन्होंने कहा हमारा अब एक ही मकसद है ब्रिटिश को यहाँ से भगाना। और हम फिर से अब एक क्वेश्चन इनमें आ गया, अब एक सवाल उठा कि अगर हम यहाँ अंग्रेज़ों को भगाएंगे तो यहाँ पे अब कौन हमारा रूलर बनेगा। तो फिर से बात आई बहादुर शाह ज़फ़र की। इन्होंने कहा हम फिर से अपना रूलर जो है वो बहादुर शाह ज़फ़र को हम चुनेंगे। तो इस तरह से ये सिपाही जो है मेरठ से लेके पूरी रात पहुंच गए, मेरठ से टेंथ में from Meerut to Delhi, Delhi पहुंच गए मॉर्निंग आवर्स में। तो न्यूज़ आग की तरह फैल गई और वहाँ पे जितने भी ब्रिटिशर्स के बाक्स थी, जितने भी ब्रिटिशर्स की बिल्डिंग्स थी उनको जलाया गया और उनसे जितना भी एमिनेशन सामान जो था उसको इन्होंने चुराया, उठा लिया इन सिपाहीज़ ने और इन्हीं ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट उसको यूज़ किया। उसके बाद the whole these सिपाहीज़ जो है ये इकट्ठे होके चले गए रेड फोर्ट की तरफ जहाँ पे बादशाह रहता था। तो दे डिमांडेड कि हमें बादशाह से मिलना है, हमें बहादुर शाह ज़फ़र से मिलना है। तो अंग्रेज़ एक बहुत बड़ा फोर्स था, उनके सामने अब ये ख़तरा बन चुके थे सिपाही। तो उन्होंने एक डिमांड की अंग्रेज़ों के सामने कि हमें जो है बहादुर शाह ज़फ़र से मिलाइए। तो इस तरह से अंग्रेज़ मजबूर हो गए। तो इन उन्होंने ज़ोर ज़बरदस्ती की और बहादुर शाह ज़फ़र को now they proclaimed Bahadur Shah Zafar as their leader. उन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र को फिर से अपना लीडर चुना और उसको लीडर बनाया। अब ये जो 85 इयर्स की एज थी इनकी, ओल्ड एज में थे ये। तो बहादुर शाह ज़फ़र जो है उसने चिट्ठियाँ, अब वो उसने चिट्ठियाँ लिखी बाकी जो नवाब्स थे, जो ब्रिटिश के अंदर अंडर आए थे, उन नवाब्स को अब उन्होंने लेटर्स लिखी कि आप जो है, अब आइए कॉन्फेडरेसी हम करते हैं, इंडियन स्टेट्स हम एक ही, एक वादा करते हैं, हम ब्रिटिश के ख़िलाफ़ अब इकट्ठे लड़ेंगे। तो इस तरह से बहुत सारे जो नवाब्स थे, उन्होंने एक्सेप्ट किया, लेकिन वो डर गए थे बहुत ज़्यादा ब्रिटिशर्स से। और अब उन्होंने कहा कि हम सब की जो लड़ाई है वो एक ही है, हम सब का जो एनिमी है वो एक है, वो ये ब्रिटिश है। तो इस तरह से ये लड़ाई जो है रिबेलियन जो है, ये स्प्रेड हुआ बाकी स्टेट्स में। तो अब हम आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे किस तरह से ये रिबेलियन जो है, ये स्प्रेड हुआ बाकी जगहों पे। तो कहते हैं, पहले हम देखेंगे, बात करेंगे कि रिबेलियन जो है सिर्फ अब किंग्स और क्वींस के बीच नहीं रहा, अब आम इंसान भी इसमें जुड़ गए, चाहे वो पीजेंट्स थे, चाहे वो सोल्जर्स थे, चाहे वो विलेज के लोग थे, चाहे वो टाउन्स के लोग थे। Now these people हाँ वो जो लोग जो थे these peoples of of the towns and villages also rose up in the rebellion against the local leaders zamindars and chiefs ये इन ज़मींदार वहाँ पे जो टैक्स ज़्यादा लेते थे पीजेंट्स उनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई कि उन पे जुल्म हो रहा है। इसी तरह से ट्रेडर्स जो है, उनसे ज़्यादा टैक्स लिया जाता था तो उन्होंने भी आवाज़ उठाई। इस तरह से ये रिवोल्ट अब मेरठ में ही नहीं रहा। मेरठ के साथ साथ दिल्ली में फैला, कानपुर, लखनऊ तो इस तरह से बरेली, इस तरह से ये नॉर्दर्न स्टेट से लेके इन जगहों पे फैला। तो हम बात कर रहे हैं कि अब पहले बात करेंगे हम नाना साहब की। नाना साहब जो था, नाना साहब आपको मैंने पढ़ाया, जैसे रानी झांसी और नाना साहब। नाना साहब एडॉप्टेड सन ऑफ़ पेशवा बाजी राव जो थे, कानपुर के रहने वाले, वो अगेंस्ट वो ब्रिटिश के अंडर आए थे। उन्होंने साइन किया था एक एग्रीमेंट ब्रिटिश के साथ कि जैसे आपने पढ़ा है अलायंसेस की थी ब्रिटिश के साथ। तो अब इसने आवाज़ उठाई, इसने अपनी फ़ौज इकट्ठे की और इसने आवाज़ उठाई अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ये लड़ने लगा। He gathered his army armoured force and expelled the British power from the city और जो कानपुर में ब्रिटिशर्स ने कब्ज़ा किया था, उनको वहाँ से उन्होंने भगाया और उस पर ख़ुद इसने डिक्लेयर किया कि he is now Peshwa of Kanpur. He became the Peshwa of Kanpur. अब वो कानपुर का बादशाह बना। He declared he was the governor under the emperor Bahadur Shah Zafar. उसने खुद को डिक्लेयर किया कि मैं गवर्नर हूँ बहादुर शाह ज़फ़र के अंडर। अब मैं इसी तरह से लखनऊ में ब्रिजस कादिर था उसका नाम, सन ऑफ़ है डिपोजिट नवाब जो था वाजिद अली शाह, जिसको अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा किया था उसके टाइम पे, तो उसने भी अपनी आर्मी इनके ख़िलाफ़।
जंग छड़ी तो ब्रिटिशर्स को लखनऊ से निकाला और वहाँ पे इसने अब खुद बना ही himself proclaimed as a king Birjis Qadar जो है लखनऊ के बादशाह बने अब, लेकिन बादशाह नहीं, नवाब बने, लेकिन उसने कहा कि हमारा किंग जो है वो बहादुर शाह ज़फ़र है। उसकी मदर जो थी हज़रत महल he took an active part वो हिस्ट्री में बहुत जगहों पे इसका ज़िक्र है कि हज़रत महल जो है उसने एक्टिव पार्ट लिया इस अपराइजिंग में, इस ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़। इसी तरह से झांसी में रानी लक्ष्मी बाई थी जिसने पहले मुआहिदा साइन किया था, अब वो भी इनके अगेंस्ट हो गई। उसने कहा कि तांतिया टोप की हेल्प से हाँ तांतिया टोप जो जनरल था नाना साहब उसकी हेल्प से उसने इनको वहाँ से भगाया। इसी तरह से अवंती बाई लोधी जो रामगढ़ की दूसरी एक लेडी थी, उसने भी कहते हैं चार हज़ार आर्मी अगेंस्ट ब्रिटिशर्स के और उसके बाद उसने एडमिनिस्ट्रेशन जो थी अपने हाथ में ले ली। तो इस तरह से ये मैंने कुछ नाम बताए कुछ जगहों के और कुछ लीडर्स की जिन्होंने इनके ख़िलाफ़ स्टार्ट किया। तो अगस्त sixteen hundred six अगस्त eighteen hundred fifty seven में एक टेलीग्राम मिला इनको कि कोलोनल टेलर ने कहा कि हमारे जो ब्रिटिशर्स है वो कमज़ोर पड़ गए हैं, उनको उनमें डर पैदा हो गया है क्योंकि हर जगह पे लोग इनके ख़िलाफ़ हो रहे हैं, गाँवों में भी, शहरों में, हर जगह पे। इस तरह से अब्दुल्ला शाह जो था, एक मौलवी फैज़ाबाद का, वो he came to Lucknow fight for the British. Bakht Khan जो था वो सोल्जर था बलेरी का, बरेली का he took charge of large force उसने भी इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, वो लीडर बना इस रिबेलियन में। उसका बहुत जगहों पे नाम की लीडर बोला जाता है, military leader of rebellion Bakht Khan था उसका नाम। इसी तरह से कंवर सिंह जो था, ये ज़मींदार था उस बिहार का he joined also the rebellion ये भी, इसने भी इस रिबेलियन में शिरकत की। तो इस तरह से ये लोग जो थे अपनी अपनी जगहों पे अपनी अपनी डिमांड्स जो थी, इनको वो डिमांड्स के उन्होंने जो अंग्रेज़ों ने इन पे जुल्म किया था तो इन्होंने ये सही मौका देख के अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ये जंग छड़ी और इन्होंने अपने मकसद को कुछ हद तक हासिल भी किया, अंग्रेज़ों के अंग्रेज़ों के वजूद को हिला दिया। तो आज के लिए इतना शुक्रिया।